हाय एवरीवन, मैं हूँ रूबी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Taramadhu ki Rasoi में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है डार्क चॉकलेट कंपाउंड और आज इसको मात्र 50 ग्राम, उससे भी कम मान लीजिए 40 ग्राम चॉकलेट कंपाउंड को यूज करके मैं ganache बना करके आज एक Heart शेप केक की decoration करना आपको सिखाऊंगी। और इसका जो ganache होगा ना फ्रेंड्स, उससे हम केक को कवर भी करेंगे और उसके ऊपर फिर मैं whipped cream की बहुत ही प्यारी सी फ्लावर वाली केक की decoration करूंगी। और भी कुछ दिनों से comment भी आ रहे थे कि मैम ganache के ऊपर जब हम फ्लावर बनाते हैं तो वो फिसल जाते हैं और या फिर gel cake बनाते हैं तो उसमें जो फ्लावर्स होते हैं वो फिसलने लगते हैं, तो उसके लिए क्या ऐसा किया जाए। तो आज इस वीडियो में मैं आपकी सारी ये प्रॉब्लम सॉल्व करूंगी। और मैं जो आज केक बनाऊंगी वो है आधा केजी का, एक पाउंड का। तो मेरे पास Heart शेप का डिफरेंट साइजेस और शेप्स का मोल्ड तो है नहीं फ्रेंड्स, तो मैं राउंड tin में ही केक बनाऊंगी और फिर उसको कट करके उसकी Heart शेप में चेंज करूंगी। आज वो भी इसमें बताऊंगी। और साथ ही फ्रेंड्स, क्रीम काम करते समय मेल्ट होने लगती है, मतलब पहले तो स्टिफ पीक वाली थी, लेकिन जब मैं design बनाने लगी वो मेल्ट होने लगी। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी आज इस वीडियो में आपको मिलेगा। तो मतलब बहुत ही यूजफुल सा वीडियो है, बहुत ही प्यारी सी और एकदम अमेजिंग सी हटके केक की decoration है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पर पहले बना लेते हैं फ्रेंड्स केक का बैटर। तो ये चॉकलेट केक होगा, तो उसके लिए मैं यहाँ पर अपने 250 ml वाले कप से डेढ़ कप प्रीमिक्स लूंगी, चॉकलेट प्रीमिक्स। वजन में देखें तो ये 180 ग्राम होगा। इसी के हिसाब से इसमें मैंने डेढ़ टेबलस्पून ऑयल डाला है और पानी डाल करके अब इसका बनाएंगे स्मूथ सा बैटर। और ये प्रीमिक्स है फ्रेंड्स ट्रोपोलाइट कंपनी का। आप किसी भी अच्छी ब्रांड का प्रीमिक्स ले सकते हैं, मेरे आसपास यही मिलता है तो मैं यही यूज कर लेती हूँ। अदरवाइज आप घर का प्रीमिक्स भी बना सकते हैं, उसकी डिटेल रेसिपी आप मेरे चैनल से ले सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने देखिए 6 इंच का स्टील का ही बर्तन लिया है और इसकी लाइनिंग करने के लिए मैं ये ऑडी का जो इको बेक बेकिंग पेपर आता है वो यूज करूंगी। और इस कटर की मदद से देखिए ये इजीली कट भी हो जाएगा और बहुत ही सेफ और हेल्दी और कन्वीनियंट मेथड है फ्रेंड्स इसमें बेकिंग करने का। और केक बिल्कुल भी चिपकता नहीं है, इजीली डीमोल्ड भी हो जाता है। तो मैंने देखिए अपने बर्तन के साइज का इसको कट कर लिया है और इसमें कोई भी ऑयल और ग्रीस लगाने की भी आपको बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ती है। तो चलिए फटाफट से इस बैटर को बर्तन में डाल देते हैं। आप देख सकते हैं बर्तन मेरा 6 इंची का है तो बैटर जो है बहुत ही नीचे तक है, बट मुझे केक की ज्यादा हाइट नहीं चाहिए, इसीलिए मैंने ये बर्तन सेलेक्ट किया था। अब स्पैचुला से देखिए सारा मैंने बैटर इसमें डाल दिया है। थोड़ा सा स्मच कर देंगे इसको, अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। आप चाहें तो इसे अच्छे से टैप भी कर सकते हैं सो that कोई एयर पॉकेट्स इसमें ना बने। अब इसे बढ़िया से टैप करेंगे। और आज मैं फ्रेंड्स अपने राउंड इलेक्ट्रिक ओवन में आपको ये केक बेक करके सिखाऊंगी, क्योंकि मेरे कुछ व्यूअर्स के पास ये है और वो बोल रहे थे मैम इसे कैसे बेक करते हैं, आप इसमें तो करते ही नहीं है। तो देखिए इसे कुछ भी नहीं करना, आपको 200 डिग्री पर प्रीहीट करना है, पहले खाली ऐसे ही ऑन कर देना और जब 10 मिनट हो जाए उसके बाद केक को इसके अंदर डाल करके 200 पे इसे बेक कर लीजिएगा। चलिए जब तक केक बेक हो रहा है हम इसकी क्रीम रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स थोड़ी देर पहले ही मैंने ये अपना जो क्रीम का पैकेट है फ्रीजर से बाहर निकाला था, तो थोड़ी क्रीम तो पिघल गई है, अभी थोड़ी कुछ जमी हुई है, ये देखिए अभी सर्दियां है ना तो बहुत लेट पिघलती है। तो लगभग, अ, टू फिफ्टी एम एल क्रीम से हमारा काम हो जाएगा।
और इसको थोड़ा सा मैं ऐसे कर देती हूँ सो दैट इसके जो आइस क्रिस्टल्स हैं वो थोड़े छोटे हो जाएं, टूट जाएं और ये मेल्ट हो जाए। और अब इसे हम अपने बीटर से व्हिप करेंगे। तो देखिए बीटर यहाँ पर आपका 300 वाट या उससे ज्यादा का होना चाहिए। अगर आपका बीटर 200, 220, 240 है ना, तब आपकी क्रीम को व्हिप करने में आपको बहुत परेशानी आएगी। और क्रीम व्हिप भी हो गई ना एक बार, तो आपको काम करने के दौरान वो मेल्ट होने लगेगी, क्योंकि वो अपनी जो स्टिफनेस है वो नहीं ले पाएगी। तो इस बात का खास ध्यान रखें, अगर आपका बीटर इस तरीके का है तो फिर आपको परेशानी आने वाली है। तो मैं तो आपको सजेस्ट करूंगी कि आप 300 वाट का बीटर ही लें। यहाँ पर देखिए क्रीम को मैंने अभी 3 मिनट तक मीडियम स्पीड पर ही व्हिप किया है और अभी देख सकते हैं आप इसमें छोटे-छोटे ना दाने हैं। तो कुछ लोग सोचते हैं हमारी क्रीम यहाँ पर व्हिप हो गई है, बट वो क्रीम व्हिप नहीं हुई होती, हमें इसे और अभी बीट करना होता है। तो जब 3 मिनट के बाद आपकी क्रीम थोड़ी इस तरीके की पोजीशन में आ जाए, आप हाई स्पीड पर फिर उसे 5 से 6 मिनट तक व्हिप कीजिएगा। और जैसे जैसे आप व्हिप करेंगे ना, जितने भी छोटे-छोटे दाने हैं वो सब मेल्ट हो जाएंगे और क्रीम का टेक्सचर देखिए एकदम स्मूथ हो जाएगा। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी क्रीम काम करने के दौरान मेल्ट ना हो, तो आपको क्रीम को हाई स्पीड पर एंड में जरूर व्हिप करना है फ्रेंड्स, लगभग 5 से 6 मिनट के लिए। और मेरी गारंटी, अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको इसमें कुछ भी मिलाने की जरूरत नहीं है और आपकी क्रीम अब भी स्टिफ पीक वाली रहेगी और काम करने के दौरान भी रहेगी। देखिए यहाँ पर क्रीम हमारी तैयार हो गई है। चलिए केक भी हमारा ऑलमोस्ट रेडी हो गया है, चलिए चेक कर लेते हैं। ये देखिए, तो इसमें लगभग 30 मिनट के अंदर फ्रेंड्स केक बनता है। ओटीजी वगैरह में 25 मिनट में बन जाता है। और ये देखिए केक का सरफेस एकदम ड्राई है, कोई भी चिपचिपा नहीं है, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं है। तो ये जो ट्रोपोलाइट का प्रीमिक्स है चॉकलेट फ्लेवर वाला, बहुत ही अमेजिंग सा है। जिसको भी आसपास मिले वो लें, और ऑनलाइन मिलता है तो आप वहां से ले लें, अभी फिलहाल वो नहीं अवेलेबल है वहां। तो देखिए कोई भी डोम शेप मेरे केक की नहीं आई है, इसके लिए मैं अब इसको, अ, बीच में से ही सिर्फ 2 लेयर में कट कर रही हूँ। 3 लेयर में इसकी कट नहीं करूंगी क्योंकि इसकी हाइट थोड़ी कम है। चलिए फ्रेंड्स इसको रख देते हैं साइड में और करते हैं केक की decoration. तो यहाँ पर मैंने केक बोर्ड पर थोड़ी सी क्रीम लगा दी है ताकि केक हमारा फिसले नहीं, अपनी जगह पर फिक्स रहे। और यहाँ पर मैंने रखी है केक की ऊपर वाली लेयर को फ्लिप करके, उल्टा करके। अब इसको चीनी और पानी के मिक्सचर से थोड़ा सा मॉइस्ट करेंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। अब इसके अंदर आप जितनी भी फिलिंग देना चाहें दे सकते हैं, क्योंकि हमारे पास केवल एक ही लेयर है तो जितना भी हमें करना है वो यही करना है। तो अच्छे से मैंने इसमें देखिए क्रीम लगाई है। अब आज फ्रेंड्स मैं ये फ्लेवर जो है चोको बेरी में बना रही हूँ, मतलब चॉकलेट और बेरी के कॉम्बिनेशन। तो यहाँ पर केक तो चॉकलेट फ्लेवर का हो गया और इसके अंदर की जो फिलिंग है वो मैंने ब्लूबेरी की डाली है। तो दोनों का बहुत ही अमेजिंग सा कॉम्बिनेशन है, ट्राई जरूर कीजिएगा। और यहाँ पर देखिए इस क्रश में ना छोटे-छोटे चंक्स भी आते हैं बेरी के, तो वो भी बहुत ही अमेजिंग लगता है। यहाँ पर अच्छे से देखिए मैंने 2 से 3 टेबलस्पून इसे डाला है, स्प्रेड कर दिया है। और अब जो केक की नीचे वाली लेयर थी ना, उस पर से बेकिंग पेपर रिमूव करके मैंने इसे ऐसे ही लगाया है ताकि ऊपर एकदम प्लेन सरफेस मिले।
अब थोड़ी सी क्रीम से फटाफट से इसकी क्रम कोटिंग कर लेते हैं और फिर करेंगे इसकी फाइनल आइसिंग। तो जो लोग भी ये वीडियो देख रहे हैं ना फ्रेंड्स और केक बनाना वो जानते हैं, छोटा मोटा काम कर लेते हैं, तो ज़रूर अपने इस काम को, इस टैलेंट को आगे ज़रूर बढ़ाइए। और इसमें कोई दिक्कत आती है, कोई परेशानी आती है तो सभी का सोल्यूशन होता है। आप मेरे चैनल पर या जहां भी आप देखना पसंद करते हैं वहां पर अपनी क्वेरी को लिखिए और उसका सोल्यूशन पा करके उससे आगे बढ़िए, ना कि उससे डर करके कि भाई मुझसे होता ही नहीं है, उस काम से पीछा छुड़ा लें। तो ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिए, हमारे संग भी होता है, लेकिन फिर करते करते उसका सोल्यूशन भी मिल जाता है। तो यहाँ पर मैंने 50 ग्राम चॉकलेट लिया था फ्रेंड्स और उसको छोटे छोटे पीसेस में कट किया और इसमें तीन टेबल स्पून मैंने whipping cream डाला है। टेबल स्पून नहीं डाला है, टी स्पून डाला है। अच्छे से इसको मिक्स करके मैंने माइक्रोवेव में 20 सेकंड के लिए इसे गर्म किया है और अभी इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा तो इसे साइड में रख देते हैं और तब तक हम अपने केक की शेप Heart शेप की बना लेते हैं। तो आपने अगर ध्यान दिया हो तो मैंने केक को ना एक बोर्ड के एक तरफ रखा था फ्रेंड्स, वो इसलिए क्योंकि मैं इसको इस तरीके से कट करके ना इसकी शेप चेंज करूंगी। तो मैंने पहले प्लस का निशान बनाया, फिर किनारे पर एक तिरछा निशान बनाया और अब उसी निशान को हम कट करेंगे। और ऐसा जब भी शेप आप दे रहे हो ना फ्रेंड्स तो केक को फ्रिज में जरूर रख लीजिएगा ताकि लेयर अच्छे से कट हो जाए। तो यहाँ पर जो जो निशान मैंने ये दो मारे थे टेढ़े, उनको मैंने कट कर लिया है और अब जहाँ अपोजिट साइड है वहां पर थोड़ी सी हम एक्स्ट्रा क्रीम लगाएंगे क्योंकि अब हम उन पीसेस को ना यहाँ लाके स्टिक करेंगे सो that हमारा केक जो है वो Heart शेप में चेंज हो जाए। ये देखिए, तो पेस्ट्री जो लिफ्टर होता है उससे मैंने इसे उठाया है, आप स्पेचुला से भी उठा सकते हैं। ये देखिए, तो जिस भी साइड का आपने कट किया है उसकी बिल्कुल उसी साइड में आपको ये अपोजिट में स्टिक करना है। ये देखिए, क्रीम आप अच्छे से लगाइएगा और अब इसे हम यहाँ पर जोड़ देंगे। तो इस तरीके से देखिए, आपको स्पेचुला से थोड़ा सा प्रेशर देकर क्रीम के साथ ही इसको इस पर स्टिक करना होगा। और अब थोड़ी सी एक्स्ट्रा क्रीम लेकर के जितने भी गैप्स हैं वो आपको भरने होंगे और एक प्रॉपर Heart शेप की जो है शेप लेनी होगी। और यहाँ पर फ्रेंड्स बहुत सारे लोग मेरे कमेंट करते हैं कि मैम हर्ट नहीं होता, हार्ट होता है, हार्ट नहीं होता, हार्ट होता है। तो देखिए ये H E A R T heart मैं ऐसे ही बोलती हूँ, हो सकता है आपको सुनने में कुछ और लगता हो तो उसके लिए माफी चाहूंगी, बट मेरा हर्ट नहीं हार्ट ही होता है। तो यहाँ पर देखिए केक की क्रम कोटिंग कर ली है, दस मिनट के लिए चाहे तो फ्रिज में भी रख दीजिएगा। और अब थोड़ी सी एक्स्ट्रा क्रीम लेकर के ना पाइपिंग बैग में इसकी करेंगे फाइनल आइसिंग। और यहाँ पर साइड में ऊपर थोड़ी मैंने क्रीम लगा दी है। चलिए अब पैलेट नाइफ से इसको कर देते हैं एकदम प्लेन। तो ऊपर पहले अच्छे से स्मच कीजिएगा ताकि कोई एयर बबल ना रहे फ्रेंड्स। और फिर उसके बाद साइड की क्रीम को भी हम स्मच करेंगे और एक प्रॉपर फिनिशिंग देंगे। और फ्रेंड्स यहाँ ना मुझसे एक गड़बड़ हुई है, वो मैं आपको बताऊंगी कि क्यों हुई है और उसका फिर सोल्यूशन मैंने ढूंढ लिया, बट आप वो ना करें क्योंकि किस लिए अगर पता हो तो हमें गड़बड़ करनी ही नहीं चाहिए, बट हम लोगों के साथ भी हो जाती है, ऐसी बात नहीं है कि हम लोग बहुत परफेक्टली काम कर लेते हैं, बहुत गड़बड़ होती है, बट फिर उसे किसी तरीके से मैनेज करते हैं और फिर सोचते हैं कि नेक्स्ट टाइम ये ना हो। बट मेरे साथ तो ये होता है कि तीन से चार बात के बाद मैं फिर वही गड़बड़ कर बैठती हूँ, लेकिन फिर खुद ही उसका सोल्यूशन भी ढूंढना पड़ता है। यहाँ केक की आइसिंग हो गई है। अब जो ganache था वो भी एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी में आ गया है, बट यहाँ मेरे से एक गलती हुई, वो भी आपको बताऊंगी आगे।
मैंने क्या किया, इस गनाश को लिया और केक के ऊपर डाल दिया। तो यहाँ पर जो 50 ग्राम चॉकलेट का गनाश था ना फ्रेंड्स, वो सारा आपको डाल देना है, ठीक है। और अब लेना है आपको पैलेट नाइफ और इसको इस पर स्प्रेड करना है। तो पहली मेरी गलती, पैलेट नाइफ को हमेशा गर्म पानी में डिप कर ले, उससे गनाश बहुत अच्छे से स्प्रेड होता है। और दूसरा, मैंने स्प्रेड करने के बाद दोबारा से इस पर पैलेट नाइफ मारा, जिससे कि आगे की जो पॉइंट है ना वो मेरी शेप बिगड़ गई, क्योंकि मैंने थोड़ा प्रेशर दे दिया और जो है वो नीचे दब गया। ये देखिए, मैं बिल्कुल भी नहीं चाहती थी फ्रेंड्स इस केक में ड्रिप्स बनाना, केवल ऊपर ही चाहती थी और थोड़ा बहुत साइड में आ जाए, बट कुछ इस तरीके से गनाश गिरा, फिर मुझे स्पून से थोड़ा थोड़ा गिराना पड़ा। तो ये थी मेरी वो प्रॉब्लम। चलिए अब इसकी डेकोरेशन करने के लिए थोड़ी सी क्रीम रेडी करते हैं। तो यहाँ केवल एक स्पेचुला क्रीम में मैंने ग्रीन कलर डाला है, अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो ये हमारा लाइट शेड का ग्रीन बन जाएगा। ये देखिए, इसको साइड में रख देते हैं और अब फ्लावर बनाएंगे हम थोड़े से पिंक और व्हाइट के कॉम्बिनेशन में। तो अब मैं दो स्पेचुला भर के क्रीम ले रही हूँ, उसमें डाल देंगे दो ड्रॉप पिंक कलर के, जेल कलर है ये मेरा। और अब इसे करेंगे मिक्स, और पूरी तरीके से इसे मिक्स नहीं करेंगे क्योंकि फिर उससे क्या है हमारे शेडेड फ्लावर बनेंगे। थोड़ा सा ही स्मज किया है मैंने, ये देखिए। और यहाँ पर मैंने ये दो nozzle लिए हैं, नूर का आर फोर्टी फोर और एकदम छोटे छेद का nozzle. बट आपके पास ये nozzle ना हो तो आप डायरेक्ट पाइपिंग बैग से भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ganache डालने के बाद ना मैंने इस केक को 20 मिनट के लिए फ्रिज में रखा था ताकि ये सेट हो जाए। और अब इसके ऊपर मैं ग्रीन कलर की क्रीम से ये देखिए दो बेल बना रही हूँ, बीच में मैंने स्पेस छोड़ा है क्योंकि वहां मैं फ्लावर बनाऊँ। और अब मैंने वही रोज पेटल वाला नूर का आर फोर्टी फोर nozzle लिया है, उसमें अपनी पिंक और व्हाइट कलर की जो क्रीम थी स्मज करके हमने बनाई थी वो भरी है। और अब इसे लिटा करके मोटे एंड को अपनी तरफ रख करके पतले एंड को बाहर की तरफ रख करके मैं ये फ्लावर बना रही हूँ। ये देखिए लगभग छह से सात पेटल का। और एक फ्लावर बनाने के बाद इसी के ऊपर छोटी छोटी पेटल्स और बनाएंगे तो डबल पेटल का फ्लावर बन जाएगा। और यहाँ फ्रेंड्स आपको दो चार टिप मैं देती हूँ ताकि आपके फ्लावर केक के ऊपर से ना फिसले। पहली तो वही है, ganache को अच्छे से सेट कर ले, उसके बाद ही डेकोरेशन करें। और दूसरी, फ्लावर्स को थोड़ा केक के अंदर की तरफ बनाएं, एकदम एज या किनारे पर ना बनाएं, जिससे कि फ्लावर आपका ना फिसले। और तीसरा फ्रेंड्स, अगर आपके फ्लावर कुछ इस तरीके के हैं कि वो बड़े हैं और आपको डर है कि वो फिसल सकते हैं, तो थोड़ा सा स्पून या पैलेट नाइफ से ganache को नीचे से वहां से हटा दें और फिर उसके ऊपर अपने फ्लावर बनाएं। तो ये सारी टिप्स को फॉलो करके देखिएगा, आपके फ्लावर बिल्कुल भी नहीं गिरेंगे। मैंने अपने ganache को अच्छे से सेट किया है और फ्लावर्स भी मेरे कुछ इस तरीके के हैं कि मैंने एज से अंदर बनाए हैं, तो बिल्कुल भी चांस नहीं है अब इनके लुढ़कने का या गिरने का। अब जो बेल हमने बनाई थी ना, वहां पर कुछ कुछ दो दो पत्तियां बनाकर हम कली बनाएंगे। तो जितनी स्पेस है उस हिसाब से मैं बना रही हूँ। और सेम वही nozzle है, कोई और nozzle नहीं लिया है, ये देखिए। और अच्छे से देखिए इन पर हम बेल बना देंगे। और अब जो ये कलियां बनाई है ना फ्रेंड्स, इनके पीछे की तरफ कुछ ग्रीन कलर की ऐसे पत्तियां सी बनाएंगे, सो that ये बिल्कुल फ्लावर की हमारी जैसे बड होती है ना, एकदम खिलने वाली कली, उस तरीके की फॉर्म में लगेगी। तो दोनों ही तरफ ऐसा काम कर देंगे। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स, मेरे हाथ के पास जो नजर बट्टू मेरा बना है स्पेचुला मारने की वजह से, वो अभी तो ऐसा लग रहा है बट मैं कैसे तैसे इसे मैनेज करूंगी। तो जो मैंने गलती की थी गनाश को स्प्रेड करके दोबारा पैलेट नाइफ मारने की, वो आप ना करें और गनाश थोड़ा और पतला भी ले सकते हैं आप इस तरीके के लिए। तो केक के ऊपर आप कुछ भी फ्लावर नहीं बनाएंगे फ्रेंड्स, नहीं तो ये भरा भरा लगेगा। आप केक बोर्ड पर मैं कुछ ऐसे ही फ्लावर बनाऊंगी। ये देखिए जो पहले हमने ऊपर बनाया ना, बिल्कुल वैसे ही बनाएंगे, लेकिन इसको डबल पेटल का नहीं, सिंगल पेटल का ही बनाएंगे। तो बीच में एक फ्लावर बना दूंगी और इसके साइड में दो दो कलियां बना देंगे जैसे हमने ऊपर बनाई थी। और दोनों की डायरेक्शन अलग है, देखिए एक तो इस तरफ जा रही है और एक इस तरफ जा रही है। और अब इनको कनेक्ट करते हुए ग्रीन कलर की जो क्रीम पाइपिंग बैग में रखी हुई है उसी से हम जोड़ देंगे और उसके आसपास भी वैसी ही पत्तियां सी बना देंगे जैसे हमने केक के ऊपर बनाई है। तो बहुत ही प्यारा सा इफेक्ट लगता है फ्रेंड्स। और केक के ऊपर और बोर्ड पर भी अगर हम कुछ ऐसे फ्लावर बना दें तो केक थोड़ा सा और डिजाइनर लुक में लगता है। तो आप ये जरूर ट्राई कीजिएगा। बट हाँ, इसके लिए आपको थोड़ा सा केक बोर्ड बड़ा लेना होगा केक के साइज के हिसाब से, तो ये आप पहले ही चूज करके रखिएगा। और अब इन फ्लावर्स के बीच में भी डिटेलिंग कर देते हैं। तो ग्रीन कलर की जो ये क्रीम थी ना पाइपिंग बैग में फ्रेंड्स, उसी से मैंने डॉट डॉट फ्लावर्स के बीच में लगा दिया है, जो नीचे वाला फ्लावर था उस पर भी और ऊपर वाले में भी। चलिए अब इन फ्लावर्स को थोड़ा सा और अच्छा सुंदर शाइनी बना देते हैं अपने सिल्वर स्प्रे से। तो मेरा ये जो पंप है इसमें फ्रेंड्स मैंने सिल्वर लस्चर डस्ट भरा है और बहुत सारे वीडियोस में मैं इसको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। तो फटाफट से इसको स्प्रे कर देते हैं। और अब ना फ्रेंड्स, जिनका ये एनिवर्सरी का केक है उन दोनों ही कपल का नाम ए अल्फाबेट से आता है। तो मैंने चॉकलेट कंपाउंड को थोड़ा सा मेल्ट करके इस सिलिकॉन के मोल्ड से ये दो लेटर जो है ए के बना लिए हैं। और क्योंकि गनाश भी काला है, लेटर भी काले होंगे तो दिखेंगे नहीं, तो उसके ऊपर ना थोड़ी सी गोल्डन लस्टर डस्ट से मैं ब्रशिंग कर दूंगी तो ये थोड़े से ब्राइट और चमकने लगेंगे, ये देखिए। और अब ना मेरे पास एक प्लंगर है फ्रेंड्स fondant का, हार्ट शेप का, और इसको मैं इस डस्ट में ही डिप करूंगी और जहां स्पेस खाली है ना वहां पर इसको इस तरीके से हम हल्का सा प्रेस करेंगे। गनाश हमारा सेट होगा तो ये आराम से देखिए इस पर छप जाएगा। और अब इनके दोनों साइड्स में जो हमने ये ए बनाए हैं ना गोल्डन कलर की डस्ट लगा करके, उनको प्लेस कर देंगे। क्योंकि ये एनिवर्सरी का केक है फ्रेंड्स, आप जैसे चाहें बर्थडे का केक बना सकते हैं, उसका नाम लिख सकते हैं। और यहाँ पर ना फ्लावर्स के बीच में मैंने थोड़े से गोल्डन बॉल्स भी डाल दिए हैं और एक लगा दिया है मैंने हैप्पी एनिवर्सरी का टॉपर। तो लीजिए गाइज, हमारा हार्ट शेप का, जिसे हमने राउंड tin में बनाया है, बहुत ही सुंदर सा डिजाइनर लुक का गनाश के ऊपर फ्लावर की डेकोरेशन वाला केक जो है रेडी हो गया है। और I am sure आपको भी ये बहुत अच्छा लग रहा होगा। जो गलती मैंने की है ना फ्रेंड्स आगे टिप पर, वो आप मत कीजिएगा बस, अदरवाइज केक बहुत ही सुंदर लगेगा। और ये जो लेटर हमने लिखे हैं ना वो भी देखिए कितने अमेजिंग से लग रहे हैं। तो वीडियो पसंद आया हो, रेसिपी अच्छी लगी हो, मेरा बताने का मेथड अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को जरूर से जरूर लाइक और शेयर कीजिएगा। और वीडियो नहीं भी पसंद आया ना फ्रेंड्स तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। चैनल पे मेरे पहली बार आए हैं तो चैनल को भी Subscribe करके साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिएगा। और मेरे डेली व्लॉग्स देखना चाहते हैं तो उसके लिए तारामधु डायरीज और मेरे Instagram को भी फॉलो कर लीजिएगा। तो इस तरीके से आप इसे पैक करके आराम से फाइव हंड्रेड रुपीज में सेल कर सकते हैं। और इसी तरीके से फ्रेंड्स आगे आने वाली वीडियोस में मैं बहुत कुछ नया आपके लिए लाने वाली हूँ। वीडियो शूट हो गए हैं, एडिटिंग बाकी है, तो बने रहिएगा चैनल पर। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।